नमस्कार बच्चों, और आज हम पढ़ेंगे PARYAVACHI SHABD सिनोनिम्स। ये जो है ये हमारे हिंदी व्याकरण का काफ़ी महत्वपूर्ण भाग है, जिसमें कई बच्चों को परेशानी होती है। और आज हम इन पर्यायवाची कुछ PARYAVACHI SHABD कुछ प, कुछ ही PARYAVACHI SHABD है, 42 PARYAVACHI SHABD हैं जिन्हें आज हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको PARYAVACHI SHABD के थोड़ा बारे में बताती हूँ। तो PARYAVACHI SHABD होते हैं सिनोनिम्स। सिनोनिम्स होते हैं PARYAVACHI SHABD, या, या फिर आप इनको समानार्थी शब्द भी कह सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से समानार्थी नहीं होते हैं। ठीक है, जैसे मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दूंगी। ये गणेश की मूर्ति है, ये गणपति की मूर्ति है, ये सिद्धि विनायक की मूर्ति है। तो गणेश, गणपति और सिद्धि विनायक ये तीनों ही एक PARYAVACHI SHABD हैं। स्त्री नृत्य कर रही है, नारी नृत्य कर रही है, महिला नृत्य कर रही है। तो स्त्री, नारी, महिला भी एक क्या हुआ, PARYAVACHI SHABD हुआ। अब गणेश, गणपति तथा विनायक शब्दों का प्रयोग किया गया है तथा नृत्यांगना के लिए, जैसे कि आप जानते हैं, स्त्री, नारी तथा महिला शब्दों का प्रयोग यूज यहाँ पे किया गया है। इस तरह के शब्द जो लगभग समान अर्थ बताते हैं, समानार्थी शब्द या PARYAVACHI SHABD वह कहलाते हैं। लेकिन ध्यान रखिए, PARYAVACHI SHABD शत प्रतिशत समानार्थी नहीं होते हैं। इनके श-, इनके अर्थ में सूक्ष्म अंतर होता है, इसलिए प्रत्येक PARYAVACHI SHABD को एक दूसरे के स्थान पर, स्थान पर रखकर प्रयोग करना संभव नहीं हो पाता। तो चलिए कुछ उदाहरण देखते हैं PARYAVACHI SHABD के। सबसे पहला उदाहरण है अंधेरा। अंधेरा का हुआ अंधकार, तिमिर, तम, तमस्त्र। तो देखो बच्चों, ये जो है ये तो आप आराम से कर सकते हैं लर्न। जो जो आप लर्न नहीं कर सकते हैं उनको मैं कोशिश करूँगी कि आपको लर्न करवा पाऊँ। अंधेरे का क्या हो गया? अंधकार। सबसे पहला हुआ अंधकार, फिर हुआ तिमिर, फिर हुआ तमस्त्र।
तो आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, तिमिर तम तमिस्त्र अंधकार में अंधकार में आ, उनके सामने अंधेरा छा जाने की वजह से वह अंधकार अंधकार में खो गए हैं। तिमिर तम तमिस्त्र, कुछ भी इमेजिन कर लेते हैं, कुछ भी बोल लेते हैं। तिमिर तम तमिस्त्र अंधकार अंधकार अंधेरे में अंधकार से खो गए हैं। कुछ भी कुछ भी बना लो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपको याद होना चाहिए, याद हो जाना चाहिए। इसकी वजह से आप कुछ भी बना लो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अपनी इमेजिनेशन से कुछ भी बना लो। फिर आता है आपका अमृत। अमृत का है सुधा, पीयूष, सोम, अमीय। तो अमृत का हुआ सुधा, पीयूष, सोम, अमीय तथा अमृत। तो आप बना सकते हैं सुधा, पीयूष और सोम। सुधा, पीयूष, सोम, अमीय। सुधा, पीयूष, सोम और अमीय अमृत पीकर आए हैं, ठीक है। या फिर सुधा माता ने पीयूष, सोम और अमीय को अमृत पिलाया। किस, देखो, सुधा माता ने पीयूष, सोम और अमी, अमीय को अमृत पिलाया। किसको अमृत पिलाया? पीयूष, सोम, अमीय। किसने पिलाया? सुधा ने पिलाया। सुधा माता ने पीयूष, सोम, अमीय को अमृत पिलाया। असुर, दानव, राक्षस, दैत्य, निशाचर। तो इसको लर्न करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो देखो, आप कर लो असुर, असुर का पर्यायवाची हुआ दानव, असुर का पर्यायवाची हुआ देखो दानव, राक्षस, दैत्य, निशा, निशाचर, ठीक है। दानव, राक्षस, दैत्य तथा निशाचर। एक मिनट रुको। अगला है आँख। आँखों का नेत्र, नयन, चक्षु, दुर्ग, लोचन। तो देखो इसका बहुत ही आसान है।
आँख तो याद कर लोगे आप। उसके बाद आता है शचु। शचु से आप याद रखो चश्मा। चशु है ना, चशु से आप याद रख सकते हो चश्मा। ठीक है, और तो कोई है ही नहीं याद करने के लिए इसको, तो आप आराम से याद कर सकते हो। और संकट लोचन नाम भी ना, संकट लोचन से आप लोचन याद रख सकते हो आँखों का। तो देखो आँख, चलो मैं इसको ऐसे बता, देखो आप याद करो क्या हो, होगा आँख का। मैंने मिटा, मैंने इसको आप ऐसे कर दिया कि आप देख नहीं सकते हो। बताओ, आँख सबसे पहले, अब फिर नेत्र, चशु, तुर्क, लोचन और लास्ट में नयन। ऐसा नहीं है कि आपको सीरीज वाइज ही लिखना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको सीरीज वाइज नहीं लिखना है, आपको जो सबसे पहले आ रही याद आ रहा है, जैसे आँख का आप भूल गए नयन, आप भूल सपोज आप भूल गए नेत्र, तो आप सब आपको जो जो याद है आँख के आप वो लिख दो। आपको याद है नयन, आपको याद है चशु, दुर्ग, लोचन, उसके बाद लास्ट में सोचो थोड़ा, फिर आराम से लिख दो नेत्र। उसके बाद आता है आपका ईश्वर। ईश्वर मतलब क्या होता है? भगवान। ठीक है, अब देखो याद करो, ईश्वर तो आपको याद हो जाएगा। अब प्रभु को याद करना है। प्रभु जी तुम ईश्वर, प्रभु जी तुम ईश्वर, परमात्मा, भगवान, परमेश्वर। तो ईश्वर का क्या हुआ? प्रभु, परमात्मा, भगवान, परमेश्वर। ये तो आसान है याद करना। फिर कपड़ा का हुआ वस्त्र, पट, चीर, परिधान। वस्त्र, पट, चीर, परिधान। कमल का जलज, नीरज, वरिज, पंकज, अरविंद। अब देखो सारे नाम है, ऐसे नहीं लगा सारे नाम है, तो आप इसको आप नाम से याद कर सकते हो।
देखो, कप आ, कमल का याद कर देते हैं हम हाँ। नीरज, कमल से याद कर लो कमला। कमला, नीरज, वरिज, पंकज और अरविंद को एक जलज मिला। क्योंकि मैंने सोचा कि आप कमला से नाम याद रख सकते हो, फिर जलज आपको नाम याद नहीं रख सकते। मैंने सोचा कमल, नीरज, वरिज, पंकज, अरविंद और फिर जलज। तो आप कर सकते हो पंक, कमला, नीरज, वरिज, पंकज और अरविंद। कमला, नीरज, वरिज, पंकज और अरविंद को जलज मिला। क्या मिला? जलज मिला। और जलज मतलब क्या होता है? कमल। कमल होता है। फिर है किनारा। फिर क्या है? किनारा। किनारे का है तट, कूल, तीर, कगार, पुलिन पुलिन। किनारे का है तट, नदी के तट पे राक्षस कुल। वैसे तो राक्षस कुल, वैसे कुल को ये बोलते हैं, लेकिन हमारा मतलब को तो कुछ और है ना। तो देखो, कूल को कुल कर लो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। जब लिखोगे तो ध्यान रखना ऊ की मात्रा लगती है, बड़े ऊ की मात्रा लगती है। तो ऐसा कर लो, कूल की जगह कुल कर लो, लेकिन जब लिखो तो कूल कर देना, और मैम को भी कूल ही बोलना, कुल मत बोल देना। ये सिर्फ मेरे यहाँ याद करवाने का तरीका है। तो बोलो, तट के किनारे राक्षस कुल के तीर महाराज कगार पुलिन के साथ आए थे। किनारों कुछ भी कर लो, किनारों के तट पर राक्षस कुल के तीर महाराज कगार पुलिन के साथ आए थे। ठीक है, उसके बाद है गंगा। गंगा सुरसरी, देवंदी, भागीरथी, जाह्नवी। तो देखो, कल जाह्नवी, देवंती और सुरसरी भागीरथी की पूजा करने आई थी। अब आप भागीरथी को तो याद कर सकते हो, आप भागीरथी को कैसे याद करोगे? गंगा का बेटा कौन था? देवव्रत। देवव्रत से कर दो भागीरथी, भागीरथ, ठीक है, और उसमें ई की मात्रा लगा दो। फिर है गणेश। गणेश का हो गया, गणेश का मतलब, हाँ देखो, गणेश का मतलब है गणपति, गजानन। अब देखो ये बहुत इजी है, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। गणेश का है गणपति, गजानन, विनायक, एकदंत, गजमुख। गणपति, गजानन, एक एकदंत, दयावंत, ठीक है। तो इन्हें गजानन भी बोलते थे, गणपति भी बोलते थे, विनायक भी बोलते थे, एकदंत भी बोलते थे और गजमुख भी बोलते थे। गजमुख मतलब जिसका हाथी जैसा वो हो मुंह। फिर है गाय। गाय का हो गया गौ, धेनु, सुरभि, गौ। घर का हो गया गृह, धाम, आवास, गेह, सदन। घोड़े का हो गया अवश, हय, बाजी, तुरंग। अगला आता है हमारा चंद्रमा। चांद, शशि, राकेश, हिमांशु, इंदु। अब देखो नाम वाले तो बहुत आसान होते हैं, लेकिन कई बार आपको याद हो सकता है नहीं रहे, तो क्या करो आप इसके लिए ऐसे याद करो। कल शशि, राकेश और हिमांशु, कल शशि, राकेश, हिमांशु और इंदु रात को चांद के साथ चंद्रमा को देखने आए, ठीक है, कुछ भी मान लो। फिर जल का हो गया पानी, नीर, वारी, पय, जीवन। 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 किसका पर्यायवाची हुआ? जल का, ठीक है। फिर है तलवार। तलवार का हुआ असी, खड़ग, शमशीर, चंद्रहास। तालाब का हुआ सर, सरोवर, ताल, फिर जलाशय या फिर ताल।
दिन का हुआ दिवस, वार, दिवा या फिर वासर। दूध का हुआ एक मिनट, दुग्ध, पय, गौरस, शीत। देवता का हुआ देव, सुर, अजर, अमर, आदित्य। धरती का हुआ धरा, भू, पृथ्वी, भूमि, धारणी। धरती का बहुत ही आसान है। फिर आता है नारी। नारी का हमने देखा भी था, स्त्री, महिला, अबला, कामिनी, रमणी। ठीक है। पत्ता का हुआ पात, पत्र, दल, पर्ण। पर्वत का पहाड़, गिरी, अचल, भू, भूधर, शैल। पार्वती का हुआ दुर्गा, भवानी, अम्बा, उमा, शिवा। किसका हुआ? पार्वती का। गौरी भी हो सकता है। पुत्र पुत्र का हुआ बेटा, पूत, सुत, लड़का, आत्मज। पुत्री का हुआ बेटी, सुता, लड़की, आत्मजा, कन्या। देखो आ आ लग गया। हो। फिर पुरुष का हुआ मनुष्य, आदमी, नर, मानुष, जन। पुष्प का हुआ फूल, सुमन, कुसुम कुसुम और प्रसून प्रसून। बादल का घन, जलद, वारिद, नीरद, मेघ, जलधर। मछली का मीन, मकर, मत्स्य मत्स्य, छछ झश। महादेव का हुआ शिव, शंकर, शंभु, रुद्र, भोलेनाथ, महेश। मित्र का हुआ दोस्त, साथी, सखा, मीत, सहचर। राजा का हुआ नृप, नरेश, भूप, सम्राट, भूपति। रात का हुआ रात्रि, निशा, रजनी, रैन, यामा, निशी, लक्ष्मी, कमला, रमा, श्री, इंदिरा, चपला। फिर वृक्ष का हुआ पेड़, वृक्ष वृक्ष का हुआ पेड़, बिटप, तरु, द्रुम द्रुम। शत्रु का हुआ अरे, अरि, वैरी वैरी, दुश्मन, रिपु।
संसार का हुआ दुनिया, विश्व, जगत। फिर सूर्य का हुआ सूरज, रवि, दिनकर, दिवाकर, भास्कर, भानु। स्वर्ग स्वर्ग का हुआ इंद्रलोक, देवलोक, सुरलोक, बैकुंठ। हाथी का हुआ गज, नाग, हस्ती और कुंजर। तो बस इतना सा ही था जितना मैंने आपको आज करवाया, बस उतना सा ही। धन्यवाद। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएँ। और और अगर आपको डिटेल में पर्यायवाची देखने हैं तो फिर एक और वीडियो है जो कि क्लास, बड़ी क्लास का है, सीनियर क्लास का है, वो अवनी माथुर ने बनाया है, आप उनका देखिए। उन्होंने मिनिमोनिक्स के थ्रू बताया है। मैंने आपको थोड़ा मिनिमोनिक्स के थ्रू बताया, वैसे आपको सारे मैंने बोल बोल कर बताए हैं, आप वो भी देख सकते हैं। और आप एक बार स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए ताकि आप घर, आप एक बार पॉज करके वीडियो लिख सकते हैं। जल्दी से कर लीजिए। देखिए मैं रुकी हुई हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। मुझे यकीन है आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए, और हम आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस लाएँगे। अब मैं लाऊँगी आपके लिए एक मुहावरे का वीडियो। मुहावरे के बाद हम लेखन वगैरह ये सब तो हम कर ही चुके हैं। मुहावरे के बाद मैं विलोम शब्द लाऊँगी आपके लिए। बस अब ख़त्म होने वाला है हमारा हिंदी का भी वाक्यांश मैं आपको करा चुकी हूँ।
बस और कुछ बच नहीं रहा, ख़त्म होने वाला है हमारा हिंदी का ये वाला भाग भी। हिंदी ग्रामर और हिंदी जो टेक्सचुअल है आप लोगों का, वो भी ख़त्म होने वाला है। उसके बाद हम शुरू करेंगे साइंस क्लासेस मतलब साइंस जो है वो शुरू करेंगे। साइंस के बाद हम कंप्यूटर कंप्यूटर के बाद सोशल स्टडीज़ सोशल स्टडीज़ के बाद, सॉरी पहले फिर उसके बाद इंग्लिश, फिर सोशल स्टडीज़, फिर मैथ्स, फिर जर्मन, उसके बाद फिर से हिंदी एंड then again ऐसे ही साइकिल चलते रहेगा हमारा। Thank you for watching. I hope आपको ये वाला आज का टॉपिक पर्यायवाची वाला समझ में आ गया होगा। अब चलिए चलते हैं और मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में। धन्यवाद।